नमस्कार, मैं हूं अनुभव शुक्ला और आप देख रहे हैं live today. हमारे इस स्पेशल प्रोग्राम खास बात में आज हमारे मेहमान हैं एक ऐसे यूथ पॉलिटिशियन जिन्होंने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत छात्र नेता के रूप में की और बाद में उन्हें देश में one of the youngest Rajya Sabha member होने का गौरव भी हासिल हुआ। जी हां, हम बात कर रहे हैं यूपी सरकार में कैबिनेट मंत्री kamal akhtar की। हमारे साथ kamal akhtar जी हैं। कमाल जी, आपका live today में बहुत बहुत स्वागत है। सर, सबसे पहले ये जानना चाहेंगे, आप तो अपने घर से निकले, दिल्ली गए और एक दिल्ली के देश के प्रतिष्ठित संस्थान जामिया मिलिया से आपने इकोनॉमिक्स ऑनर्स किया, एलएलबी की, फिर राजनीति में आ गए। अचानक आ गए या पहले से तय था कि राजनीति करनी है?
हम लोग जो पारिवारिक पृष्ठभूमि थी, आ, मेरे दादा थे चौधरी गयासुद्दीन, वो मुस्लिम लीग के आज़ादी के पार्टीशन से पहले मुस्लिम लीग के उत्तर प्रदेश के जनरल सेक्रेटरी थे। मेरे पिताजी थे, वो भी गांव सभा में प्रधान रहे, उसके बाद चेयरमैन रहे। तो पारिवारिक पृष्ठभूमि हम लोगों की राजनीति था। लेकिन हम लोग जामिया मिल्लिया इस्लामिया में जब पढ़ने गए और वहाँ जाकर हम लोगों ने अपनी पढ़ाई शुरू की। पढ़ाई शुरू करने के बाद हम लोग वहाँ पर जो छात्रों के आंदोलन थे, जो छात्रों की समस्याएं थीं, जो छात्रों की परेशानियां थीं, जो लोग हम लोगों के पास आते थे, उन लोगों की उन परेशानियों को दूर करने के लिए हम लोगों को राजनीति के अलावा कोई दूसरा रास्ता हम लोगों को नहीं मिलता था। क्योंकि एक राजनीति ऐसा प्लेटफॉर्म था जहां से हम लोग संघर्ष करके, जहां पर एडमिनिस्ट्रेशन के ख़िलाफ़, प्रशासन के ख़िलाफ़ संघर्ष करके उनकी समस्याओं का निराकरण हम लोग कराते थे। हम लोगों को मौका मिला, हम लोग वहाँ पर काम किए। काम करने के बाद वहाँ छात्रों ने हम लोगों को मौका दिया और जामिया इस्लामिया सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसी बड़ी यूनिवर्सिटी का छात्र संघ के अध्यक्ष चुनने का मुझे मौका मिला। ये मेरे सौभाग्य की बात थी। और वहीं से हम लोगों को एक सोच हम लोगों की डेवलप हुई, क्योंकि जब जामिया यूनिवर्सिटी के अंदर हम लोग अध्यक्ष बने तो हम लोगों का जब एनुअल फंक्शन था यूनिवर्सिटी का, तो हम लोगों के सामने, पूरी कैबिनेट के सामने एक ये थी कि हम लोग एक ऐसे नेता को अपनी यूनिवर्सिटी में अपने एनुअल फंक्शन में चीफ गेस्ट बनाएं जो इस देश की धर्मनिरपेक्षता का प्रतीक हो, जो इस देश के हिंदू मुसलमानों को साथ लेके चलने वाला हो और जिसके लोग जिसको बहुत पसंद करते हों। पूरी कैबिनेट से सर्वसम्मति में पास हुआ कि मुलायम सिंह जी ऐसे देश के अंदर नेता हैं और मुलायम सिंह जी को अपने इनॉग्रल फंक्शन के अंदर हम लोगों को एज ए चीफ गेस्ट बुलाना चाहिए।
शायद यही टर्निंग पॉइंट भी था आपके पॉलिटिकल करियर का, क्योंकि 33 साल की उम्र में मुलायम सिंह यादव ने आप पर इतना भरोसा किया कि आपको सीधे राज्यसभा भेज दिया, आपने तमाम सीनियर लीडर्स को दरकिनार करते हुए। शायद वो टर्निंग पॉइंट था।
नहीं, मैं आभारी हूँ पार्टी का, मैं आभारी हूँ माननीय मुलायम सिंह यादव जी का।
लेकिन जब हम लोगों ने जामिया में मुलायम सिंह जी को बुलाया था तो हम लोगों को मुलायम सिंह जी के साथ इसलिए नहीं जुड़े थे कि मुलायम सिंह जी हम लोगों को राज्यसभा में भेजेंगे, मुलायम सिंह जी हमको नेशनल यूथ प्रेसिडेंट बनाएंगे, मुलायम सिंह जी हम लोगों को कैबिनेट मंत्री बनाएंगे। हम मुलायम सिंह जी को इसलिए हम लोगों ने अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर बुलाया था कि मुलायम सिंह यादव जी ने इस देश के अंदर धर्मनिरपेक्षता के लिए एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी थी और इस देश का सेकुलर हिंदू हो या मुसलमान हो, वो मुलायम सिंह जी को पसंद करता था। और हमारी यूनिवर्सिटी भी मैं समझता हूँ हिंदुस्तान के अंदर वन ऑफ यूनिवर्सिटी है जिसके अंदर बावन परसेंट हिंदू और अड़तालीस परसेंट मुस्लिम लोग जामिया के अंदर पढ़ते हैं। लोगों के दिमाग में ये है कि वो मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, लेकिन सबसे बड़ी सेकुलर यूनिवर्सिटी हिंदुस्तान के अंदर जामिया मिलिया इस्लामिया है। और हम लोगों ने मुलायम सिंह जी को बुलाया और वहाँ से हम लोग मुलायम सिंह जी से जुड़े और लगातार उनकी नीति को, उनके सिद्धांत को, उनके विचार को, उनके काम को लेके जनता के बीच में हम लोग जुड़े रहे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुझे चौरा छियानवे में मुलायम सिंह जी ने राष्ट्रीय सचिव युवजन सभा में बनाया। दो हज़ार उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुझे राष्ट्रीय अध्यक्ष युवजन सभा बनाया। तो उन्हीं की कृपा से हम लोग संघर्ष करते रहे और संघर्ष में चढ़कर राज्यसभा, राज्यसभा के बाद इस मुकाम तक हम लोग पहुँचे हैं।
सर, लेकिन छात्र राजनीति ने आपकी मदद काफ़ी की, ये तो आप मानेंगे, क्योंकि जब आप पॉलिटिक्स में आए, अब आप मंत्री भी हैं, तो वो जो जिन दिन आपने बिताए, जिस तरीके से छात्र छात्रों के बीच राजनीति की, उसने काफ़ी मदद की होगी आपकी।
नहीं, निश्चित तौर पे मुझे इसमें मानने में कोई गुरेज नहीं है और ये भी कहने में कोई गुरेज नहीं है कि छात्र संघों से जो भी लोग निकल कर आते हैं, छात्र संघ एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसी नर्सरी है देश के राजनीतिकों के लिए। आप उठाकर देख लिए, चाहे मोहन सिंह जी हों, जनेश्वर मिश्रा रहे हों, ब्रजभूषण तिवारी रहे हों या बहुगुणा जी रहे हों, ये सारे वो लोग हैं जो लोग छात्र राजनीति से निकल कर गए। और छात्र राजनीति से निकलने के बाद जो लोग छात्र राजनीति से निकल कर जाते हैं वो निश्चित तौर पर मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ वो सब कुछ हो सकते हैं, लेकिन कभी कॉमनल नहीं हो सकते। वो हमेशा सेकुलर राजनीति करने वाले लोग होते हैं, क्योंकि जब हम लोग छात्र छात्र राजनीति करते हैं तो छात्र संघ के अंदर या छात्रों की जब लड़ाई लड़ता है तो वहाँ कोई आदमी जात, धर्म, बिरादरी ये नहीं पूछता है। वहाँ सिर्फ लड़ाई साथी के लिए लड़ी जाती है, क्लासमेट के लिए लड़ी जाती है, डिपार्टमेंट के लिए लड़ी जाती है, डिपार्टमेंट वाले के लिए लड़ी जाती है, हॉस्टल के लिए लड़ी जाती
यानी जाति धर्म की राजनीति तब आ जाती है जब आप छात्र नीति से असली राजनीति में आते हैं, तब जाति धर्म संप्रदाय सब आ जाता है।
है। मैं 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 ये कह सकता हूँ कि ये ट्रेंड गलत है। ये जो छात्र संघ की राजनीति से निकले लोग हैं वो 90 परसेंट ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमेशा देश के अंदर एक सेकुलरिज्म में मिसाल कायम की है।
सर, आपकी सरकार है यूपी में, तकरीबन अब साढ़े चार साल से ज़्यादा का वक्त हो गया, लेकिन यहाँ के विश्वविद्यालयों में छात्र संघ के चुनाव हो नहीं रहे।
ये मेरा कहना है।
ये ये क्या ठीक है? और इस पर आपने कभी बात की? क्योंकि खुद आप छात्र राजनीति से आए हैं और चुनाव यहाँ हो नहीं रहे।
देखिए, हमेशा समाजवादी पार्टी और मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव जी छात्र संघों के पक्षधर रहे।
और ये हम लोगों के लिए फ़क्र की बात है कि आज जितना यूथ और जितना छात्र नेतृत्व समाजवादी पार्टी के पास है, देश में किसी पार्टी के, यानी कि largest party Bharatiya Janata party और कांग्रेस पार्टी, उनके पास भी इतना शानदार छात्र और छात्र नेतृत्व नहीं है। और जहाँ तक सवाल है छात्र संघों का पक्षधर होने का, मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री बने और मुख्यमंत्री की शपथ लेने के बाद सबसे पहले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जाकर छात्र संघ की घोषणा करते हैं। अपने मैनिफेस्टो के अंदर हम लोग छात्र संघ की घोषणा करते हैं। और अखिलेश यादव जी की सरकार बनी तो हम लोगों ने पहले साल भी छात्र संघों के अंदर चुनाव कराए, बहुत सी जगह चुनाव हुए और इस बार भी हम लोगों की सरकार की तरफ से सीधा स्पष्ट आदेश है कि छात्र संघों पर चुनाव होने चाहिए और छात्र संघों का जो ताले थे उसको खोलना चाहिए। समाजवादी पार्टी इसकी पक्षधर रही है और समाजवादी पार्टी ने स्पष्ट आदेश किया है कि जो भी यूनिवर्सिटियां हैं उनमें छात्र संघ के चुनाव होने चाहिए, क्योंकि छात्र संघ के चुनाव होने से एक अच्छा पढ़ा लिखा नेतृत्व देश के लिए तैयार होगा।
सर, अब इससे अलग थोड़ी बात करते हैं। आपकी सरकार साढ़े चार साल से ज़्यादा का वक्त हो गया है, चुनाव भी जल्द होने वाले हैं। क्या आपको लग रहा है कि ऐसे कौन से काम आपकी सरकार ने किए हैं जिनको लेकर आप जनता के बीच जाएंगे और जनता क्या आपको दोबारा सत्ता में वापस लाएगी?
2012 के अंदर जब हम चुनाव में थे तो हम लोगों ने एक घोषणा पत्र किया था और ये मुख्यमंत्री जी का कुशल नेतृत्व है कि 80 परसेंट घोषणा पत्र हम लोगों ने पूरा करने का काम किया है। और ये हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि देश के अंदर अखिलेश यादव वो बेमिसाल काम उन्होंने चार साल के अंदर किए हैं, उसका शायद दूसरे प्रदेश भी मिसाल दे सकने दे सकते हैं। हम लोगों ने चार, कोई देश का इतना बड़ा प्रांत नहीं है जिसने चार जगह मेट्रो शुरू करने का काम किया हो। एक्सप्रेस हाईवे जो हम लोगों ने बनाया है, जो आगरा से लेके लखनऊ तक और इसके बाद जो एक्सटेंशन हम लोगों ने किया है लखनऊ से लेके बलिया तक, ये अपना आप में मिसाल है। और आने वाले समय के अंदर उत्तर प्रदेश की प्रगति का, विकास का मत्थर मील का पत्थर साबित होगा। दूसरा काम, जहाँ तक छात्रों का सवाल है, छात्रों के जो हम लोगों ने जितनी यूनिवर्सिटियाँ कायम की हैं, जितने लोगों को सहूलत छात्रों की पढ़ाई के लिए सरकार ने काम किए है, शायद किसी सरकार ने इतना काम नहीं किया। और जहाँ तक प्रोत्साहन का मामला है, लड़कियों की पढ़ाई के लिए हमने कन्या विद्याधन दिया। हम लोगों ने हमारी बेटी और कल योजना के तहत अल्पसंख्यक बेटियों को पैसा देने का काम किया। जो आईटेक ज़माना है, जो कंप्यूटर का ज़माना है, जब हमारे नौजवान देश से बाहर, प्रदेश से बाहर जाते थे नौकरी में, तो उनसे कहा जाता था कि आपसे कंप्यूटर आता है नहीं आता है। हमारा नौजवान पिछड़ जाता था दूसरे मेट्रो सिटी के मुकाबले पर। उन्हें सक्षम करने के लिए समाजवादी पार्टी ने सारे लोगों को लैपटॉप बांटने का काम किया। करीब पंद्रह लाख लैपटॉप उत्तर प्रदेश के अंदर वितरण किए और आज भी हमारी सरकार ने उसमें संशोधन कर कर जो आने वाले टॉप मेरिट के लोग हैं उन लोगों को हमारी सरकार देने का काम कर रही है। कोई वर्ग है।
सर लेकिन सवाल यही कि पहले मैनिफेस्टो में आपने कहा कि हम सबको देंगे, पंद्रह लाख लोगों को एक बार दिया, फिर कैटेगराइज कर दिया।
और सबसे नहीं, देखिए, निश्चित तौर पर बहुत सारी स्कीम्स ऐसी होती हैं जिसको इम्प्लीमेंट करने के बाद उसके अंदर जो चीज़ें हैं उन चीज़ों पर विचार और दूसरे लोगों की राय और सुझाव आते हैं। हम लोगों ने पहली सरकार के अंदर सब लोगों को देने का काम किया, लेकिन जो लोगों के उसमें विचार और सुझाव आए तो उसमें लोगों का यही मानना था कि हम लोग किस तरह से अपने आने वाली जो नस्ल है, आने वाले जो लोग हैं, जनरेशन है, उसको किस तरह से प्रभावित करें। हमने इस स्कीम को लागू कर कर उन नौजवान को प्रोत्साहित किया और उन लोगों को प्रोत्साहित किया जो मेहनत कर कर, एक बच्चा हमारा फर्स्ट डिवीज़न आता है और उसे हम घर में कोई इनाम देते हैं, प्रोत्साहित करते हैं, तो वो खुश होता है कि मुझे मेरी मेहनत का फल मिला। और एक बच्चा ऐसा है कि उसको भी हम देते हैं, तो फिर दो थोड़ा में दोनों में फ़र्क हम लोगों को करना पड़ेगा। ये स्कीम हम लोगों ने इसलिए की कि नौजवान कंपटीशन करे, नौजवान मेहनत करे और अच्छे से अच्छा प्रगति लाकर उन स्कीम्स का हकदार बने, ये हमने सोचा।
सर क्या बड़ी चुनौती क्या है? 2017 के विधानसभा चुनाव बिल्कुल करीब है, बड़ी चुनौती समाजवादी पार्टी के सामने क्या है? क्योंकि कानून व्यवस्था के मुद्दे पर लगातार आप घिरे हुए हैं, आपकी सरकार घिरी हुई है। समाजवादी यादव कुनबे में कहा जा रहा है कि चाचा भतीजे में नहीं पट रही। क्या लग रहा है ये सारी चीजें चुनाव में नुकसान पहुंचाएँगी?
देखिए, अखिलेश जी की शख्सियत, अखिलेश जी का काम, उसके सामने मैं समझता हूँ ये सारी चीज़ें बौनी साबित हैं। जो अखिलेश जी ने काम किए हैं, जो अखिलेश जी ने विकास किया है, मैं नहीं समझता हूँ इस सत्तर साल की आज़ादी के अंदर उत्तर प्रदेश में जितनी सरकारें रही हैं उन सरकारों में सबसे बेहतर अगर किसी सरकार ने काम किया तो इस सरकार ने काम किया। आप, आपसे मैं पूछना चाहता हूँ कि पैंसठ लाख आज अगर एक छोटा सा आदमी, एक वो गरीब माँ, जो गरीब माँ अपने खाना खाने के लिए, अपने धोती के लिए, अपने कपड़े के लिए, जो अपने पान छाली के लिए अपने बेटे बच्चों की मोहताज रहती थी, आज ऐसी पैंसठ लाख माओ और बहनों को हमारी समाजवादी पेंशन मिलने का काम किया। ये अपना आप में एक मिसाल है। हम लोगों ने दूसरे इतने बड़े-बड़े काम अखिलेश यादव जी ने विकास के नाम पर किए हैं। बिजली के अंदर क्रांतिकारी काम हुआ। इतना मायावती जी की सरकार थी, मायावती जी की सरकार के अंदर एक यूनिट बिजली जनरेशन का कोई प्लांट नहीं लगा। आज हम लोग इस आने वाले साल के अंदर खुद सक्षम उत्तर प्रदेश को अपने बिना खरीदे बिजली देने के अंदर सक्षम होंगे। ये अखिलेश यादव की सोच और उनका काम है।
नहीं, कानून व्यवस्था के मुद्दे पर लगता है कहीं चूक हुई है, कहीं कमी रह गई है?
देखिए, मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ, उत्तर प्रदेश इतना बड़ा प्रांत है, इतना बड़ा प्रांत है, उस बड़े प्रांत के नाते अगर हम कंपेरिजन करें, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो महाराष्ट्र हो या दिल्ली हो या और प्रांत हो, तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था बहुत बेहतर है, बहुत उनसे कहीं लाख गुना बेहतर है। ये आप जहाँ तक सवाल है, अब मैं इस बात को कहना चाहूँगा कि कोई बाप अपनी बेटी से बलात्कार करता है, कोई बेटा अपने बाप की हत्या करता है, कोई आदमी अपने राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता के कारण कोई किसी के ऊपर हमला करता है या कोई अपनी ज़मीनी विवाद के ऊपर कोई समस्या करता है, तो इतने इतने ये मैं इसको कानून व्यवस्था का मुद्दा इसलिए नहीं मानूंगा, ये हमारे नैतिक और सामाजिक मूल्यों की गिरावट है। ये जो सिस्टम में और समाज में जो कमी और खामी आई है कि आज बाप बेटे का रिश्ता मानने को तैयार नहीं है, भाई भाई का रिश्ता मानने को तैयार नहीं है, इस सब पे हम सब लोगों को मिलकर काम करने का काम करेंगे। अब आप मुझे दिल्ली के अंदर बताओ, दिल्ली के अंदर इतना बड़ा कांड, निर्भय कांड होता है, तो क्या आप उत्तर प्रदेश के अंदर अगर कोई कांड कांड हुआ या निर्भय कांड हुआ तो जाहिर सी बात है ये सब हमारे इस पर सब लोगों को विचार करने की ज़रूरत है। लेकिन जितना बढ़िया काम उत्तर प्रदेश सरकार के अंदर किया, पहले थानों के अंदर गाड़ियां तक नहीं थी, अखिलेश यादव जी ने अपना पूरा जितना गृह विभाग को सुधार के लिए फंड की ज़रूरत थी वो उपलब्ध कराया। आज थाने के अंदर दो दो गाड़ियां मौजूद हैं। गाड़ियों की स्थिति ये थी कि अपराधी तेज़ भाग जाते थे, गाड़ी पीछे रह जाती थी। आज जो अच्छी कंपनीज की गाड़ियाँ आज वो पुलिस के पास उपलब्ध हैं। पुलिस वालों के पास आवास नहीं थे, उनके पास सुविधाएं नहीं थी, वो सारी सुविधाएं देकर पुलिस की जितने मानक के अनुसार भर्ती होनी चाहिए थी वो भर्ती नहीं थी। हमारी सरकार ने वो भर्ती की। हम लोगों ने हंड्रेड डायल के ऊपर इतना बड़ा काम किया, मैं समझता हूँ देश के अंदर सबसे बड़ी मिसाल हंड्रेड डायल होगी। आज दस मिनट के बाद हंड्रेड डायल करने के बाद किसी भी स्थान पर किसी भी आदमी को पुलिस की सहायता मिल सकती है।
सर, एक सवाल मैंने
तो इतने काम हमारी सरकार ने कानून व्यवस्था पे किए हैं और निश्चित तौर पर मैं इतना कह सकता हूं कि देश के कई प्रांतों से बढ़िया उत्तर प्रदेश की आ, कानून व्यवस्था है।
सर एक सवाल मैंने आपसे जो पूछा, जो यादव परिवार में बार बार टकराव की बात आती है, आपसे इसलिए पूछा क्योंकि आप नेताजी के बेहद करीबी हैं। क्या वाकई ऐसा होता है यादव कुनबे में कि अखिलेश यादव और शिवपाल यादव में इतनी अनबन हो जाती है, या फिर ये मीडिया में जो खबरें आती हैं उनमें सच्चाई होती है या नहीं होती है? आप बेहद करीबी हैं, परिवार को बेहद करीब से जानते हैं।
देखिए, नेताजी, शिवपाल जी, मुख्यमंत्री जी, ये हम जितने भी नौजवान हैं जो पार्टी से संबंधित लोग हैं, हम लोगों के आदर्श हैं। इनको देख के, इनके विचारों को लेके हम लोग राजनीति करने वाले लोग हैं। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, ये मिसाल है इस देश के अंदर कि इतना बड़ा कुनबा और इतना यूनाइटेड कुनबा और इतना राजनीति में सहभागी परिवार देश के अंदर दूसरा नहीं है। और ये जितनी चीज़ें हैं, मैं नहीं समझता कि इनके अंदर कहीं कोई दम है। ये कुछ लोगों की अफवाहें हैं, कुछ लोगों को प्रचार है, कुछ मीडिया को अपना चलाने के लिए कुछ चीज़ है। जितना एकजुट कुनबा हमारा समाजवादी परिवार है, पूरा पार्टी है, इतनी डिसिप्लिन, इतनी मजबूत और इतना विश्वास के साथ काम करने वाली पार्टी देश में दूसरी नहीं है। मैं पूरे उसके साथ कह सकता हूँ कि ये जितनी चीज़ें चल रही हैं कि परिवार के अंदर ऐसा है वैसा है, तो ये इसमें कहीं कोई दम नहीं है।
सर, आप कह रहे हैं कि तमाम काम आपने किया और ये तमाम जो काम है विकास से जुड़े हुए, ये आपको 2017 में वापस सत्ता दिलाएगी, लेकिन आप ही के एक साथी हैं, सरकार में मंत्री हैं, वो अब कह रहे हैं समाजवादी पार्टी तो डूबा हुआ जहाज है, डूब डूबता जहाज है।
ये उनकी अपनी व्यक्तिगत सोच होगी। आज मैं, ये मेरी चुनौती है कि कोई सरकार को आप छोड़ दो, सरकार में या पार्टी का कोई आदमी ये कहेगा कि अखिलेश जी बहुत शानदार मुख्यमंत्री हैं, अखिलेश जी ने बहुत बढ़िया काम किए हैं, अखिलेश जी अच्छे हैं, ईमानदार हैं, स्वच्छ छवि के हैं, ये हम उनके, वो हमारे नेता हैं तो हम लोग कह सकते हैं। लेकिन मेरी चुनौती है इस देश के अंदर हमारा पूरा विपक्ष, कोई एक आदमी विपक्ष का भी अखिलेश यादव जी के बारे में, उनकी छवि के बारे में, उनके काम के बारे में कोई आदमी इस साढ़े चार साल की सरकार के अंदर उंगली नहीं उठा सकता।
लेकिन जो आदमी इस तरह का बयान दे रहा है, क्या उस पर एक्शन नहीं होना चाहिए? क्योंकि अब चुनाव करीब और इस तरीके से अगर आप कहेंगे।
नहीं, मैं तो समझता नहीं किसी ने बयान दिया है, और बयान दिया है तो निश्चित तौर पर ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, चाहे वो कोई भी हो।
सर, आप कैबिनेट मंत्री हैं, सरकार में हैं और मुख्यमंत्री जी के बिल्कुल करीबी हैं, क्योंकि आप उनके मंत्रिमंडल में शामिल हैं। विपक्ष लगातार एक बात कहता है कि भैया साढ़े चार मुख्यमंत्री हैं, इसमें कितना दम है? आपको कभी ऐसा लगा कि वाकई मुख्यमंत्री की जो बात है उसको कोई और काट रहा है और कहीं और से आपको कोई डायरेक्शन मिल रहा है?
<laughs> देखिए, जब विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हम लोगों ने सड़कें नहीं बनाई, आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हम लोगों ने बिजली के अंदर सुधार नहीं किया, आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हमने शिक्षा का स्तर ऊंचा नहीं उठाया, आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हमने रोजगार नहीं दिया, आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हम लोगों ने गरीब लोगों को पैंसठ हज़ार माओ बहनों को समाजवादी पेंशन योजना देने का काम किया। आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि उत्तर उत्तर प्रदेश जैसे बड़े प्रांत के अंदर हम लोगों ने दो चरणों के अंदर खाद्य सुरक्षा लागू कर दी। आज विपक्ष ये नहीं कह सकता कि हम लोगों ने समाजवादी आसरा योजना, कब्रिस्तान की बाउंड्री, शमशान, अंत्येष्टि स्थल या इतने बड़े-बड़े काम जैसे आपके जनेश्वर मिश्रा पार्क, मेट्रो, ये इतने बड़े काम किए तो वो इसलिए नहीं कह सकते कि उनके पास कोई जवाब नहीं है कि उन्होंने अपनी सरकारों के अंदर कोई काम किए हैं। तो उनके पास एक रास्ता बनता है, चार मुख्यमंत्री हैं, पांच मुख्यमंत्री हैं। तो इस तरह के अलर्गन जो आरोप हैं ये बिल्कुल निराधार हैं। यहाँ पर एक मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम है अखिलेश यादव, और उन्हीं के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश नहीं देश में सबसे बेहतर काम समाजवादी पार्टी ने किया है और उन्हीं कामों के बल पर 2017 में फिर अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में सरकार बनाएंगे।
सर, आप खाद्य रसद मंत्री हैं, क्या आपने जो काम किया एज ए मंत्री उस विभाग में उससे आप संतुष्ट हैं या कोई कमियां रह गई हैं? आपको लगता है कि अगर मौका मिलेगा दोबारा तो उन कमियों को दूर करेंगे?
देखिए, निश्चित तौर पे मुझे मानने में इसमें कोई गुरेज नहीं है। ये एक ऐसा विभाग है जो एक आम आदमी से जुड़ा हुआ है। वो गरीब आदमी जो आखिरी कोने पर बैठा है और पूरे माह वो ये राह देखता है कि उसके सरकार का दिया हुआ अन्न उसके घर में आएगा और उसके बच्चों को खाना मिलेगा। वो आदमी जिसके घर में अंधेरा है और वो ये सोचता है कि उसको तेल मिलेगा और उसके घर में रोशनी होगी, ये उस गरीब आदमी से जुड़ा हुआ विभाग है। मैं ये नहीं कहता कि हम लोगों ने क्रांति कर दी, लेकिन जिस दिन से मेरे इस नौ महीने के टर्नओवर में मुझे विभाग मिला है तो मैं ये कह सकता हूँ कि सबसे पहले मैंने खाद्य सुरक्षा लागू कर कर मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में उनके निर्देश पे हम दावे से कह सकते हैं कि अब उत्तर प्रदेश में कोई आदमी ये नहीं कह सकता कि वो गरीबी की वजह से भूखा सोया, क्योंकि इस योजना के अंतर्गत दो रुपये किलो गेहूं, तीन रुपये किलो चावल और एक रुपये किलो मोटा अनाज पर यूनिट पर हम लोग पाँच किलो दे रहे हैं। यकीनी तौर पर गरीब आदमी के पास हम लोगों ने वो अन्न पहुंचाने का प्रयास किया और हमने पहुंचाने का काम किया। हाँ, इतनी कमियां हैं कि अभी कुछ यूनिटों के अंदर कार्डों की फीडिंग के अंदर, कार्डों के अपात्र लोगों के उसके अंदर फीडिंग होने की वजह से कुछ शिकायतें आ रही हैं। तो यकीनी तौर पर हम लोग इसको दूर भी कर रहे हैं और जिस दिन ये पूरी तरह से हम लोग इम्प्लीमेंट कर देंगे, पूरी तरह से इसको हम लोग लागू कर देंगे, तो हम लोग पूरा दावे के साथ कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर एक मिसाल होगी खाद्य सुरक्षा अधिनियम, शायद किसी देश के अंदर इतना अच्छी तरह से किसी और प्रांत ने लागू किया।
लेकिन थोड़ा लेट हुआ फूड सिक्योरिटी एक्ट यूपी में लागू करने के, इसके पीछे क्या वजह रही?
नहीं, उत्तर प्रदेश बड़ा प्रांत है, बड़ा प्रांत है और कोई भी स्कीम अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करते, भाई जैसे दिल्ली है, दिल्ली को आप देखेंगे तो दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बहुत अंतर है और जो प्रांत हैं उन मतलब लार्जेस्ट प्रांत है तो उसके अंदर लागू करने में समय लगा, इसमें मैं मानता हूँ, लेकिन इतनी अच्छी तरह से हम लोगों ने लागू किया है। हम लोग ये चाहते थे कि जब लागू हो तो उसके अंदर कोई कमियां और खामियां नहीं रहें। अब जैसे तेल का वितरण है, अभी लोग कहते हैं कि साहब तेल के अंदर मोदी जी ने या मोदी जी की सरकार ने बड़े लोगों के लाभ पहुंचाए, बड़े काम किए। मैं कह रहा हूँ एक सबसे ज़्यादा अगर ज़रूरतमंद कोई गरीब आदमी है, मैं नहीं समझता कोई मालदार आदमी जिसके घर में गाड़ी है, जिसके घर में मोटरसाइकिल है, या जिसके घर में जनरेटर है, जिसके घर में लाइट है, कनेक्शन है, उस आदमी को तेल की ज़रूरत पड़ती होगी। तेल की ज़रूरत पड़ती है उस गरीब आदमी को, उस आदमी को जिसके घर में रोशनी करने के लिए कोई चीज़ नहीं है, बिजली नहीं है, कोई और चीज़ नहीं है। मोदी जी की सरकार ने अगर सबसे पहले कोई कटौती करने का काम किया तो जो तेल मिलता था लोगों को उसको 10 परसेंट उत्तर प्रदेश के जो कोटा था उसमें कटौती करने का काम किया। हम लोगों ने चिट्ठी लिखी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने चिट्ठी लिखी कि ये कटौती नहीं होनी चाहिए क्योंकि बुंदेलखंड में सूखा पड़ रहा है, कुछ नक्सलाइट बेल्ट हमारे यहाँ पे है, उन लोगों को हम लोगों ने, लेकिन फिर भी मैं धन्यवाद देता हूँ माननीय मुख्यमंत्री जी को कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने बुंदेलखंड 10 परसेंट कोटा काटने के बाद भी, 10 परसेंट जो कोटा कटा उसके कटौती के बाद भी हमने बुंदेलखंड और सोनभद्र साइड जो नक्सलाइट एरिया में वहाँ पर एक बूंद तेल की कटौती हम लोगों ने नहीं की।
सर, आप जो कह रहे हैं मुख्यमंत्री जी ने तमाम काम किया और आप कह रहे हैं कि उनका जो लीडरशिप क्वालिटी है वो बहुत शानदार है और यूपी के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी काम किया। आपको लग रहा है कि जो उनकी क्वालिटीज़ हैं, लीडरशिप क्वालिटी, आगे वो अभी तो प्रदेश का नेतृत्व कर रहे हैं, देश का भी नेतृत्व कर सकते हैं?
नहीं, निश्चित तौर पे जो एक अच्छे नेता के अंदर क्वालिटी होनी चाहिए, नेतृत्व की क्षमता होनी चाहिए, काम करने का अंदाज होना चाहिए, मैं समझता हूँ मुख्यमंत्री जी के अंदर वो सारी क्षमताएँ, वो सारी क्वालिटी, वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। हम लोग भी पूरा भगवान से भी हम लोगों की दुआ है और अल्लाह से भी दुआ है कि हमारे नेता को आगे आने वाले समय में मौका मिले कि वो इस देश प्रदेश के साथ साथ देश का भी नेतृत्व करें।
सर, लेकिन कई बार सार्वजनिक मंचों से जब नेताजी मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को डांटते हैं, क्या लग रहा है इससे उनकी इमेज को कहीं ना कहीं कुछ ठेस नहीं पहुंचती? एक मैसेज क्या जाता है जनता के बीच?
ये एक, मैं ये कह सकता हूँ, ये उन बाप बेटों के लिए एक मिसाल है जो एक संदेश देता है कि इतना संस्कारी, इतना सभ्य, इतनी सादगी वाला एक बेटा इतने बड़े पोस्ट पे हो सकता है कि वो किसी भी मंच पे अपनी आलोचना, अपनी पिता का निर्देश, आदेश मानने के लिए तैयार रहता है। एक ये उन सारे नौजवानों को मुख्यमंत्री जी से संदेश है। और जहाँ तक नेताजी का सवाल है, नेताजी हम लोगों के मार्गदर्शक हैं। नेताजी के नाम से, नेताजी के काम से हम लोग सारे लोग राजनीति करते हैं। तो जिस आदमी को आदर्श मानकर मुख्यमंत्री जी हों, हम हों, जिस आदमी को आदर्श मानकर हम लोग राजनीति कर रहे हैं, अगर कोई वो रास्ता हम लोगों को दिखाता है तो ये तो हमारे लिए सौभाग्य की बात है, मुख्यमंत्री जी के लिए सौभाग्य की बात है। और हम लोग ये कहेंगे, भगवान करे, अल्लाह करे, नेताजी हमें हमेशा ऐसे रास्ता और ये दिशा देते रहे और उनके दिशा और रास्ते पर मुख्यमंत्री जी इस देश का नेतृत्व।
यानी वो एक पिता की प्यार की डांट होती है।
नहीं, मैं नहीं कह सकता हूँ। एक नेता का आदेश भी हो सकता है, एक नेता का निर्देश भी हो सकता है। वो हमारे संरक्षक हैं, हमारे अभिभावक हैं, हमारे नेता हैं। तो निश्चित तौर पर जब उनका प्यार, उनका दुलार, उनका आशीर्वाद, उनकी कृपा, उनकी सब चीज़ें हमारे साथ हैं, तो निश्चित तौर पर उनकी आदेश, निर्देश, उनकी डांट भी एक क्रांत कर्तव्यकारी, एक निष्ठावान, एक जो उनका वर्कर है उसके लिए वो भी उनका आदेश है।
सर, आप जहाँ से विधायक हैं वहाँ की जनता के लिए क्या कुछ आपने किया और क्या अभी आपको लग रहा है कि आगे मुझे और भी काम करना है ताकि जो वहाँ के लोग हैं जिन्होंने आपको चुन के भेजा है, आप पे भरोसा किया है, उनकी समस्याओं का निराकरण हो सके?
देखिए, मैं जिस क्षेत्र से विधायक हूँ वो पश्चिम उत्तर प्रदेश में हसनपुर विधानसभा आता है और हसनपुर विधानसभा जो इसी नए परिसीमन के अंतर्गत ये नई विधानसभा बनी है और एक गंगेश्वरी विधानसभा होती थी, अस्सी फीसदी उसका पार्ट और बीस फीसदी हसनपुर तहसील का पार्ट बन के विधानसभा बनी। ये एक ऐसा क्षेत्र था कि जब किसी अधिकारी को, बड़े अधिकारी को छोटे अधिकारी के यहाँ पर सज़ा देनी होती थी तो वो उस अधिकारी को धमकी देता था कि मैं तुझे गंगेश्वरी भेज दूंगा। गंगेश्वरी वो इसलिए नहीं भेजता था कि गंगेश्वरी बहुत अच्छी जगह थी या बहुत ख़राब जगह थी। गंगेश्वरी इसलिए भेजने के लिए वो कहता था कि गंगेश्वरी एक ऐसी जगह थी जहाँ ना सड़कें थी, ना बिजली थी, सत्तर साल की आज़ादी के बाद ना काम वहाँ पर लोगों के लिए पढ़ाई की सुविधाएं थी, ना लोगों के इलाज की सुविधाएं थी। लेकिन हम लोगों का सौभाग्य था कि मुलायम सिंह जी वहाँ से सांसद बने और सांसद बनने के बाद विकास कराने का काम किया। और इस बार अखिलेश यादव जी की सरकार बनी। सरकार बनने के बाद वहाँ पर गन्ने की बड़ी बेल्ट थी, कोई चीनी मिल नहीं थी, हम लोगों ने चीनी मिल लगवाने का काम किया। वहाँ पर दूर तक उच्च शिक्षा के लिए दिल्ली जाना पड़ता था, मेरठ जाना पड़ता था, लखनऊ जाना पड़ता था, मुरादाबाद जाना पड़ता था। हमने एक रहरा है, वहाँ पे डिग्री कॉलेज बनवाया। इलाज के लिए हम लोगों ने डवारसी एक हमारे यहाँ जगह बनती है, वहाँ पर सी ए सी अस्पताल बनवाया, एक रहरा के अंदर अस्पताल बनवाया, एक हसनपुर के अंदर अस्पताल बनवाया। और जो आज सबसे बड़ी सौ साल पुरानी हमारी तहसील थी, हम अभी अगले महीने के अंदर उस तहसील को दोबारा बनवाकर उसकी शानदार बिल्डिंग बनवाने जा रहे हैं।
सर, एक आपने तमाम काम किए, अब सवाल मेरा ये है कि आप माइनॉरिटी से आते हैं, तमाम और भी मंत्री हैं माइनॉरिटी के इस सरकार में, लेकिन एक ही आदमी को तवज्जो क्यों मिलती है इस सरकार में माइनॉरिटी के नाम पे? क्या वाकई उनके पास इतना वोट बैंक है?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब मैं समझ रहा हूँ आपका इशारा आज़म खान साहब की तरफ है। आज़म खान साहब पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। आज़म खान साहब समाजवादी पार्टी के संघर्ष से लेकर और सत्ता तक वो सारे दौर, वो सारी चीज़ें आज़म खान जी ने देखी और आज़म खान जी को पार्टी को यहाँ तक पहुँचाने में उनका बड़ा योगदान है। ऐसा नहीं है, अगर सारा तवज्जो उन्हें देने होती तो आज दस राज दस कैबिनेट मंत्री और कैबिनेट राजमंत्री और कैबिनेट मंत्री हैं। तो मैं नहीं समझता, लेकिन एक वर्ग है जो प्रचार प्रसार करता है। समाजवादी पार्टी के बारे में प्रचार प्रसार करता है तो मुसलमानों की पार्टी है, ये तो इनकी पार्टी है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपसे मैं कहना चाहता हूँ, आप मुझे बताओ, हमारे ब्राह्मण मंत्री हैं, हमारे ठाकुर मंत्री हैं, यादव साथी मंत्री हैं, हमारे कश्यप मंत्री हैं, हमारे यहाँ वर्मा मंत्री हैं। समाजवादी पार्टी की सरकार के अंदर, समाजवादी पार्टी की संगठन के अंदर, समाजवादी पार्टी के अंदर कोई जात, बरादरी, धर्म ऐसा नहीं जिस लोगों को माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने, अखिलेश यादव जी ने नेतृत्व के अंदर हिस्सेदारी नहीं दी हो या उन्हें नहीं दिया हो। लेकिन ये एक प्रचार है कि उनको तवज्जो दी जाती है, उनको नहीं दी जाती। तवज्जो बेनी प्रसाद वर्मा जी पार्टी छोड़ने के बाद आए, उनको भी मुलायम सिंह जी ने इतनी तवज्जो दी। जनेश्वर मिश्रा जी इस देश के बड़े नेता थे, आज मुलायम सिंह जी ने उनको भी इतनी तवज्जो दी। रामशरण दास जी समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह जी के पुराने साथी थे, उन्होंने उनको भी इतनी तवज्जो दी। भगवती सिंह जी समाजवादी पार्टी नेताजी के संघर्ष के साथी हैं, आज उन्हें भी इतनी तवज्जो देता है। लेकिन एक पूरा वर्ग है जो हर चीज़ को पोलराइजेशन करना चाहता है। ये मुलायम सिंह यादव जी का एक और एक चीज़ मैं कहता हूँ, अभी आपने कई दफ़ा कहा कि आप मुलायम सिंह जी के बड़े अजीज़ हैं, बड़े नज़दीक हैं, बड़े करीबी हैं, और अभी अखिलेश जी के बारे में भी ये भी कहा, ये हम लोगों की सौभाग्य की बात है। मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में या उनके कोई वर्कर ये नहीं बता सकता कि नेताजी अखिलेश जी किसको ज़्यादा प्यार करते हैं। कोई अंदाज़ा आज तक लगा ही नहीं पाया। मैं 24 साल से नेताजी के साथ हूँ, आज तक मैं अंदाज़ा नहीं लगा पाया कि नेताजी किसको प्यार करते हैं, नेताजी का ख़ास कौन है, ये कोई नहीं समझ पाया। नेताजी अपने वर्कर को, अपने साथियों को, अपने नेताओं को, वही अखिलेश जी और नेताजी की खासियत है कि हर मिल के आने वाला आदमी ये समझता है कि हमसे ज़्यादा ख़ास, हमसे ज़्यादा करीबी उनका कोई नहीं है।
हम अपने दर्शकों को बता दें, kamal akhtar कैबिनेट मंत्री हैं, लेकिन क्रिकेट से उनका बहुत पुराना नाता रहा है। जब वो छात्र जीवन में थे तो सी के नायडू भी उन्होंने खेला हुआ है। सर, अब क्रिकेट को कितना मिस करते हैं जब से राजनीति में आए हैं?
नहीं, यकीन इसमें कोई मानने में हम लोगों को गुरेज नहीं है कि जब इस फील्ड में हम लोग आए तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो हम लोगों से छूट गई। जब हम लोगों को याद है कि पूरा पूरा दिन ऐसा होता था कि हम लोग सुबह उठते थे सात बजे से लेके और क्रिकेट खेलते खेलते शाम को सात बजे घर में घुसते थे।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो पुरानी ज़िंदगी है उसको हर, मैं नहीं कोई भी आदमी हो वो हमेशा मिस करता है। और लेकिन फिर भी ये हम लोगों के लिए खुशकिस्मती है कि हमारे मुख्यमंत्री जी भी खेल के प्रेमी हैं, खेल प्रेमी हैं, फुटबॉल हो क्रिकेट हो। और ये अभी आप देखते हो I S eleven के अंदर कभी ऐसा होता नहीं था, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने एक ऐसी परंपरा डाल दी कि उस खेल के ज़रिए उन्होंने ये मिसाल आपस में अधिकारी और नेता वर्ग के अंदर दोनों के अंदर एक क्रिकेट को मिसाल बनाया कि आपस में मेल और आपस में काम करने का तरीके की एक नई मिसाल अखिलेश जी ने एक मैत्री मैच जो होता है I S eleven और सी एम इलेवन के अंदर उसको कर कर की। और इसी तरह से हम लोग कहीं ना कहीं जैसे देसी भाषा में कहते हैं अपना कहीं सी एम इलेवन के अंदर या गांव में कहीं जो क्रिकेट टूर्नामेंट होते हैं वहाँ अपना थोड़ा बहुत खेल खाल कर अपनी बस मिटा लेते हैं और अपना शौक पूरा कर लेते हैं।
सर, अब हम कार्यक्रम अंत कर रहे हैं और अब हम क्विक फायर राउंड खेलेंगे। मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, उसके दो ऑप्शन होंगे और एक ऑप्शन आपको चुनना होगा। सबसे पहला सवाल यह है, 2017 में आप समाजवादी पार्टी किससे अपनी जो चुनाव में टक्कर होगी वो किससे आप देख रहे हैं, आपका मुकाबला किससे है? पहला बीजेपी या बीएसपी?
मैं समझता हूँ दोनों पार्टी जो काम थे अखिलेश जी के, जो अखिलेश जी ने काम किए हैं, उन कामों के बाद ये दोनों पार्टी मुकाबले में ही नहीं है। क्योंकि जहां बसपा का सवाल है, बसपा के पाँच साल के अत्याचार को अभी उत्तर प्रदेश की जनता भूली नहीं है। और बीजेपी का जहां तक सवाल है, मोदी जी के जो झूठ का ढेर था, जो एक पाखंड था, वो जनता के बीच में टूट चुका है। मोदी जी ने जो वादे किए थे, दो साल में कोई सांसद उनका, कोई मोदी जी एक वादा पूरा नहीं कर पाए, तो जनता समझ चुकी है कि अगर कोई आदमी उत्तर प्रदेश को आगे ले जा सकता है, विकास कर सकता है, तो वो अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी है।
सर, दूसरा सवाल यह है आपसे, समाजवादी पार्टी में किसमें बेहतर लीडरशिप क्वालिटी है, शिवपाल यादव या अखिलेश यादव?
देखिए, दोनों हमारे नेता हैं, दोनों के नेतृत्व में अपनी अपनी जगह क्षमता है। जो काम अखिलेश जी ने मुख्यमंत्री जी के नेतृ-, मुख्यमंत्री के तौर पे किया है, उसका कोई तोड़ नहीं है, उसका कोई मिसाल नहीं है। और जो सिंचाई मंत्री के रूप में और जो पीडब्ल्यूडी के मंत्री में के रूप में रहते हुए शिवपाल जी ने काम किया है, मैं नहीं समझता कि कोई बड़े से बड़ा प्रांत इतने दौर में इतनी जल्दी इतने पुल, इतनी सड़कें, इतने डैम, इतनी सिंचाई के इंतज़ाम कर सकता है। ये आपस में मिसाल है।
आपने अपने बचाव का रास्ता दोनों को बेहतर बता के ढूंढ लिया। कर आखिरी सवाल हमारा आपसे ये है कि Kamal Akhtar as a cabinet minister किस चीज को ज्यादा मिस करते हैं, क्रिकेट को या फिल्मों को?
मैं दोनों चीज़ों को मिस करता हूँ। मैं तो दोनों चीज़, जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो मुझे मौका मिलता था तो हम लोग चुपचाप निकल जाते थे। शायद दिल्ली का कोई पिक्चर हॉल ऐसा नहीं जिसके अंदर हम लोगों ने यूनिवर्सिटी से भाग के दौड़ के अपने साथियों के साथ पिक्चर नहीं देखी हो। और अभी भी जब मौका हम लोगों को मिलता था, अब सत्ता में हैं तो काम ज़्यादा है, जिम्मेदारियाँ ज़्यादा हैं, लेकिन जब हम लोग संघर्ष का दौर कर रहे थे तो पार्टी की मीटिंग वीटिंग होती थी, तो हमारे यहाँ से एक ट्रेन आती है जो सुबह यहाँ पाँच बजे पहुँच जाती है, तो हम लोग दस बजे मीटिंग में जाते थे, चार बजे मीटिंग ख़त्म हो जाती थी, तो चार बजे के बाद कोई काम बचता नहीं था। तो रात को नौ बजे हम लोगों की दस दस बज के पचास मिनट पे वापसी की ट्रेन होती थी। तो हम अक्सर कोशिश कर लेते थे, अपना शौक़ पूरा कर लेते, छः से नौ पिक्चर देख लेते थे, दस बजे अपना ट्रेन से चले जाते थे।
सर, आपने live today से खास बात की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे kamal akhtar, जिनसे आज हमने खास बात में एक खास बातचीत की और जाना उनके ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को, छात्र राजनीति से लेके अब जब वो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, क्या परिवर्तन आया है। अगले एपिसोड में एक और खास मेहमान हमारे साथ होंगे, लेकिन आप देखते रहिए live today, क्योंकि चलती रहेगी जिंदगी लाइव।